Hello everyone, welcome to my channel. आज के इस वीडियो लेसन में हम पढ़ने जा रहे हैं मैनेजमेंट ऑफ hazardous waste के बारे में, यानी किस तरह से हम hazardous waste को मैनेज कर सकते हैं, यानी कि ट्रीट कर सकते हैं, डिस्पोज ऑफ कर सकते हैं, जिसकी वजह से hazardous waste का हमारे इन्वायरमेंट पर जो नेगेटिव इफेक्ट है वो कम से कम पड़े। और इस टॉपिक के अंडर हम तीन डिफरेंट टेक्निक्स की बात करेंगे, उन तीन टेक्निक्स के बारे में समझेंगे जिनके थ्रू hazardous waste को मैनेज किया जाता है। सबसे पहले हम समझेंगे Deep well injection के बारे में, और दूसरे नंबर पर हम समझेंगे Plasma Gasification के बारे में, और थर्ड यानी एट लास्ट हम समझेंगे Incineration के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं hazardous waste की। तो ये जो hazardous waste होता है, अगर इसे सही ढंग से कलेक्ट ना किया जाए और ट्रीट ना किया जाए और सही ढंग से डिस्पोज ऑफ ना किया जाए, तो ये जो hazardous waste है ये हमारी इन्वायरमेंट पर और हमारे ह्यूमन बींग्स जो हम लोग हैं हमारी हेल्थ पर नेगेटिव इफेक्ट जो है वो प्रोड्यूस कर सकता है। और ये जो hazardous waste है ये सॉलिड भी हो सकते हैं, लिक्विड भी हो सकते हैं और गैसियस फॉर्म में भी हो सकते हैं। और ये प्राइमरली यानी मेनली जो है hazardous waste है वो केमिकल प्रोडक्शन यूनिट से प्रोड्यूस होते हैं, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट से प्रोड्यूस होते हैं, और साथ ही साथ इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज की वजह से जो है hazardous waste जो है वो प्रोड्यूस होते हैं और ये हमारी इन्वायरमेंट को डैमेज पहुंचाते हैं। ये जो अगर hazardous waste को प्रॉपरली जो है स्टोर ना किया जाए, डिस्पोज ना किया जाए, तो ये हमारे सरफेस वाटर को और ग्राउंड वाटर को पॉल्यूट भी कर सकते हैं। और साथ ही साथ ये जो hazardous waste है ये लैंड पोल्यूशन का भी एक कारण बनते हैं। तो ये जो hazardous waste management का प्रोसेस है ये एक ऐसा प्रोसेस है जो इंश्योर करता है कि हम hazardous waste को प्रॉपरली स्टोर कर, कर पाएं, ट्रीट कर पाएं और डिस्पोज कर सक पाएं, जिसकी वजह से हमारी इन्वायरमेंट पर और लोगों की सेफ्टी पर कोई भी नेगेटिव इफेक्ट ना पड़े। अब हम समझेंगे जो ये जो hazardous waste है इसे कौन-कौन सी डिफरेंट टेक्निक से जो है मैनेज किया जा सकता है। सबसे पहले हम समझेंगे Deep well injection के बारे में, फिर हम समझेंगे Plasma Gasification के बारे में, और एट लास्ट हम समझेंगे Incineration के बारे में। सबसे पहले हम बात करते हैं Deep well injection की। तो जैसा कि इसके हम नाम से ही हमें पता चल रहा है कि ये बहुत गहरे जो वेल्स हैं वो हमारे अर्थ के क्रस्ट में, यानी कि एक स्पेशल टाइप्स के जो वेल्स होते हैं वो हमारे अर्थ के क्रस्ट, क्रस्ट में जो है ड्रिल किए जाते हैं और इन इन वेल्स के थ्रू जो हमारा, हमारे लिक्विड hazardous waste हैं उन्हें जो है अर्थ के क्रस्ट के बहुत ही नीचे जाकर जो है इंजेक्ट कर दिया जाता है। और ये जो है लीस्ट एक्सपेंसिव मेथड है, यानी कि इसमें बहुत कम खर्चा आता है as compare to other dispo other management techniques. और साथ ही साथ ये भी ध्यान रखा जाता है कि ये जो डीप इंजेक्शन वेल है ये हमारे वाटर टेबल के भी कहीं ज्यादा नीचे तक जो है ड्रिल किया जाए, ताकि हमारा जो वाटर टेबल है वो इस हजार्ड लिक्विड hazardous waste की वजह से पॉल्यूट ना हो। और इस बात का भी ख्याल रखा जाता है कि ये जो हम जब लिक्विड वेस्ट को जब इंजेक्ट करते हैं इन वेल्स के अंदर, तो एक कैलकुलेटेड यानी कि एक सफिशिएंट प्रेशर जो है वो उस टाइम ध्यान में रखा जाता है, ताकि जो हमारे अर्थ की लेयर्स हैं जिनके बीच इस लिक्विड वेस्ट को इंजेक्ट किया जा रहा है उनके ऊपर कहीं हाइड्रोलिक प्रेशर की वजह से जो है फ्रैक्चर्स ना आ जाए। और अगर इन लेयर्स में फ्रैक्चर आ जाएंगे तो हमारा जो hazardous waste लिक्विड वेस्ट है वो लीक होकर हमारे वाटर टेबल को भी पोल्यूट कर, कर देता है। इसलिए जो है प्रेशर का जो है खास ध्यान रखा जाता है। एक प्रेशर की एक लिम एक लिमिट में जो है जो हम लिक्विड वेस्ट को लिमिट के एक लिमिट के प्रेशर में जो है हम लिक्विड वेस्ट को जो है इन वेल्स के थ्रू इंजेक्ट करते हैं। और ये जो वेल्स होते हैं इनकी जो एवरेज डेप्थ होती है वो 4000 फीट के करीब होती है। और इन वेल्स को जो है हमारे ग्राउंड वाटर से और ह्यूमन कंटैक्ट से जो है अलग रखा जाता है। यानी ये वेल्स, ये आप इस डायग्राम में देखिए, ये वेल इस तरह से बनाए जाते हैं कि इन वेल्स की जो साइड की वॉल्स हैं वो सीमेंट कर दी जाती हैं, यानी ऐसे मटेरियल से बना दी जाती हैं ताकि इनमें से जो है पानी और hazardous लिक्विड जो है वो बाहर की तरफ पास ना हो सके और हमारा वाटर जो है वो पोल्यूट, वाटर टेबल जो है वो पोल्यूट ना हो। और ये एक लॉन्ग टर्म disposal मेथड है। और इस मेथड में जब हम लिक्विड वेस्ट को इंजेक्ट करते हैं तो सबसे पहले उस लिक्विड वेस्ट से जो है सस्पेंडेड सॉलिड्स को निकाल लिया जाता है, क्योंकि अगर लिक्विड वेस्ट के अंदर सस्पेंडेड सॉलिड्स होंगे तो ये जो सस्पेंडेड सॉलिड्स हैं जब हम इस लिक्विड को इंजेक्ट करेंगे अपने सॉइल की लेयर में तो ये जो सस्पेंडेड सॉलिड्स जो हैं इस सॉइल के पोर्स को जो है वो ब्लॉक कर देंगे और हम जो है लिक्विड वेस्ट को जो है इंजेक्ट नहीं कर पाएंगे। और साथ ही साथ ये भी ध्यान रखा जाता है कि जिस लेयर में, ये जो लेयर है, जिस लेयर में इस लिक्विड वेस्ट को इंजेक्ट किया जा रहा है उसके ऊपर वाली साइड और नीचे वाली साइड, दोनों साइड जो है इम्परमिएबल लेयर हो, जिससे जो है वाटर पास ना हो सके और हमारा जो लिक्विड वेस्ट है वो भी जो है इससे पास ना हो सके।
यानी कि इस जिस लेयर में हम लिक्विड वेस्ट को इंजेक्ट कर रहे हैं वो जो है उस लेयर से जो है हमारा लिक्विड वेस्ट जो है लीक ना हो और हमारे वाटर टेबल को नुकसान ना पहुंचाए, इस चीज का खास ध्यान रखा जाता है। उसके बाद ये जो डीप injection वेल्स होते हैं ये भी अलग-अलग कैटेगरीज के होते हैं और एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी ने इसे सिक्स डिफरेंट टाइप्स में बांटा हुआ है। और क्लास जैसे कि class one, class two, class three, class four, class five और क्लास सिक्स। हम जैसे जैसे क्लास वन से क्लास सिक्स की तरफ जाते जाते हैं तो इन वेल्स की जो डेप्थ है वो कम होती जाती है, यानी कि सबसे ज्यादा डेप्थ जो है क्लास वन वेल्स की जो है होती है। और ये आप अपनी नॉलेज के लिए पढ़ सकते हैं कि ये डिफरेंट डिफरेंट क्लासेस के वेल्स जो हैं वो किस काम के लिए यूज किए जाते हैं। अब हम बात करते हैं जो injection वेल्स हैं उनकी एडवांटेजेस की, यानी क्या-क्या इस मेथड के, इस टेक्निक का हमें क्या फायदा है। ये एक ऐसी टेक्निक है जिसमें हम लार्ज वॉल्यूम्स ऑफ वेस्ट जो है वो जो है हम हमारे अर्थ के सरफेस से रिमूव कर सकते हैं। साथ ही साथ ये एक लॉन्ग टर्म सोल्यूशन है हमारे जो वेस्ट जनरेशन हो रहा है उसका, और इसमें जो है काफी सारे प्रूवन मेथड्स और टेक्नोलॉजीज यूज की जाती हैं जिन, जिस, जो कि हमारी जो मॉडर्न जो रेगुलेटरी क्राइटेरिया है, यानी जिस क्राइटेरिया को फॉलो करना है हमने कि ताकि हमारी एनवायरनमेंट को नेगेटिव इफेक्ट ना हो, उन, उस क्राइटेरिया को ये जो डीप injection वेल्स हैं वो फॉलो करते हैं। उसके बाद ये एक फाइनेंशियली कंपिटिटिव सोल्यूशन है, यानी as compare to other methods of waste management ये जो मेथड है काफी कॉस्ट इफेक्टिव होता है और इसको लो ऑपरेशनल और लो मेंटेनेंस कॉस्ट्स की जो है जरूरत पड़ती है। उसके बाद ये जो ये जो टेक्निक है ये लैंड फिलिंग, Incineration और हमारा जो ट्रेडिशनल वेस्ट वाटर treatment है उनके कंपैरिजन में काफी हद तक जो है, जो है अच्छा है और फायदेमंद है। अब हम बात करते हैं deep well injection की टेक्निक की जो डिसएडवांटेजेस है उनके बारे में। क्या होता है कि अगर ये जो डीप injection वेल्स हैं इनके अंदर बहुत ज्यादा हाई प्रेशर हो तो ये जो प्रेशर है ये हमारी अर्थ क्रस्ट के अंदर जो लेयर्स हैं उनके ऊपर एक एक्सेस प्रेशर जनरेट कर सकता है, जिसकी वजह से हमारी जो अर्थ के जो अंदर प्लेट्स हैं या लेयर्स हैं उनके अंदर फॉल्ट्स आ सकते हैं और ये जो फॉल्ट्स हैं ये अर्थक्वेक को ट्रिगर भी कर सकते हैं। उसके बाद साथ ही साथ जैसा कि हमें पता है इन वेल्स के थ्रू जो है हम hazardous waste को जो है पंप करते हैं हमारे क्रस्ट के अंदर, तो ये जो hazardous waste है ये हमारे कब काफी बार ऐसा होता है कि ये जो hazardous waste है ये जो वेल्स होती हैं इनकी वॉल्स को जो है वो कोरोड कर देता है और लीक हो जाता है और हमारे वाटर टेबल को जो है पोल्यूट कर देता है।
तो ये तो था DEEP WELL INJECTION के बारे में। अब नेक्स्ट हम समझेंगे Plasma Gasification टेक्नोलॉजी के बारे में, यानी हम इस Plasma Gasification टेक्नोलॉजी ये क्या होती है और इससे किस तरह से जो है hazardous waste को हम मैनेज कर सकते हैं। तो ये एक ऐसा मेथड है जिसमें जो वेस्ट है उन्हें हाई टेम्परेचर पर बर्न किया जाता है और उन्हें गैस में और इनर्ट रेजिड्यू में चेंज कर दिया जाता है। इनर्ट मतलब इनएक्टिव या फिर नॉन रिएक्टिव सब्सटेंसेस में जो है हम हैजार्डस सब्सटेंसेस को चेंज कर देते हैं। उसके बाद जैसा कि हम जानते हैं कि प्लाज्मा क्या चीज है, प्लाज्मा एक ऐसी स्टेट ऑफ मैटर है जिसमें ये होती तो गैस की तरह है, बट इसके अंदर बहुत ज्यादा चार्ज्ड एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं, जो कि कैसे बनते हैं, जब हम इन एटॉमिक पार्टिकल्स में से जब इलेक्ट्रॉन्स को रिमूव करते हैं तो ये आयंस में चेंज होते हैं और हमारा जो प्लाज्मा है इसमें बहुत सारे आयंस, इलेक्ट्रॉन्स और चार्ज्ड स्पीशीज जो हैं वो देखी होती, प्रेजेंट होती हैं। ठीक है, तो ये जो प्लाज्मा है इसके थ्रू क्या, इसका, इसके थ्रू जो है एक्सट्रीम टेम्परेचर जनरेट किए जा सकते हैं, जो कि 2500 डिग्री सेल्सियस से 4000 डिग्री सेल्सियस तक भी टेम्परेचर जो है अटेन किए जा सकते हैं। और इतने हाई टेम्परेचर पे किसी भी सब्सटेंस को इजीली सेकेंड्स के अंदर मेल्ट किया जा सकता है। और साथ ही साथ इस मेथड में जो हम, अ, अ, जो हम गैसेस यूज करते हैं एज, अ, जिनसे हम प्लाज्मा जनरेट करते हैं वो है आर्गन, हीलियम, मीथेन, स्टीम और एयर भी जो है हम Plasma Gasification टेक्नोलॉजी में यूज कर सकते हैं। और ये जो मेथड है दो इसमें बहुत ज्यादा रिसर्च की जा चुकी है, बट ये जो है ऑन ग्राउंड बहुत कम फैसिलिटीज हैं इसकी, क्योंकि इसके अंदर ऑपरेट, इसको बनाने में, इसको ऑपरेट करने में बहुत ज्यादा कॉस्ट जो है हमारे, अ, जो गवर्नमेंट है, एजेंसीज हैं जो भी, उन्हें बियर करनी पड़ती है। उसके बाद बात करें Plasma Gasification टेक्नोलॉजी में क्या-क्या होता है। सबसे पहले क्या होता है कि हम जो वेस्ट है उसको प्री ट्रीट करते हैं, यानी इसमें क्या है कि वेस्ट की जो वॉल्यूम है उसे कम करते हैं, श्रेडर्स यूज करते हैं, बैग स्प्लिटिंग यूज करते हैं, ओवरसाइज पिकिंग यूज करते हैं, क्रशर्स यूज करते हैं, जिसकी वजह से हमारे वेस्ट की जो वॉल्यूम है वो कम हो जाती है। और वॉल्यूम कम करने के बाद इसके बाद क्या किया जाता है, इस वेस्ट को सॉर्ट किया जाता है, यानी इसके बीच से, अ, जो इस जो hazardous waste होता है उसे अलग अलग कैटेगरीज का जो उसके अंदर जो सब्सटेंसेस हैं उनको अलग किया जाता है। जैसे कुछ वाइब्रेटिंग स्क्रीन्स यूज करके हम अलग कर सकते हैं, मैग्नेट यूज करके हम जो मेटल्स हैं उनको अलग कर सकते हैं, उसके बाद मैनुअल सॉर्टिंग कर सकते हैं, ड्रम सेपरेटर वगैरह यूज करके हम जो है hazardous waste को सॉर्ट करते हैं। फिर सॉर्टिंग के बाद का नेक्स्ट प्रोसेस आता है थर्मल treatment. इसमें क्या किया जाता है, जो hazardous waste है उसे प्लाज्मा के साथ उसको उसमें क्या है, प्लाज्मा जो है वो एक चैम्बर में प्लाज्मा जनरेट किया जाता है जिसके अंदर जो है हाई टेम्परेचर पर hazardous waste को बर्न किया जाता है और इस बर्निंग में जो है सिन गैस प्रोड्यूस होती है और ये जो सिन गैस है इसे फिर बाद में क्लीन किया जाता है और सिन और जो क्लीन्ड सिन गैस होती है उसे जो है पावर जनरेशन में यूज किया जाता है, यानी हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने में जो है ये सिन गैस यूज करते हैं। और जो लास्ट में जो हमारा वेस्ट प्रोडक्ट बचता है उसमें काफी सारे ferrous metals, inert materials, non ferrous metals, heat और इलेक्ट्रिसिटी और स्लैग रेजिड्यूज जैसी चीजें पैदा होती हैं और काफी सारी चीजों को लास्ट में जो है इनको क्या किया जाता है, कॉम्पैक्ट किया जाता है, बेलिंग की जाती है और इन्हें डिस्पोज किया जाता है या इनसे कोई नई चीजें बनाकर जो है मार्केट में बेची जाती हैं। अब हम बात करते हैं इस टेक्निक की एडवांटेजेस की। तो एडवांटेजेस की बात करें तो इस टेक्निक में क्या होता है कि जो हमारा वेस्ट मटेरियल या स्लैग जो प्रोड्यूस होता है उसे हम कंस्ट्रक्शन मटेरियल, उससे काफी सारे कंस्ट्रक्शन मटेरियल जो है बना सकते हैं और ये एक क्लीन डिस्ट्रक्शन प्रोसेस है। उसके बाद ये जो ऐसा प्रोसेस है जिसमें हम ऑर्गेनिक वेस्ट को बर्न करके सिन गैस प्रोड्यूस करते हैं जो कि इलेक्ट्रिक पावर जनरेशन और थर्मल एनर्जी प्रोडक्शन में काम आती है। उसके बाद जो गैसेस इस प्रोसेस के थ्रू एमिट होती हैं हमारी एयर में वो क्लीन होती हैं, उनमें वो क्लीन होती हैं एज कंपेयर टू लैंडफिल्स और इंसिनरेटर्स। अब बात करते हैं डिसएडवांटेजेस की। तो ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें बहुत ज्यादा हाई ऑपरेशनल और मेंटेनेंस कॉस्ट जो है वो बियर करनी पड़ती है। उसके बाद ये एक एनर्जी इंटेंसिव प्रोसेस है, यानी इसको ऑपरेट करने के लिए भी बहुत ज्यादा एनर्जी की जरूरत पड़ती है, जिसकी वजह से हमारा जो ओवरऑल एनर्जी आउटपुट है वो बहुत कम निकल कर आता है। अब लास्ट में थर्ड हम डिस्कस करेंगे Incineration के बारे में। तो ये जो Incineration है ये एक ऐसा वेस्ट disposal का मेथड है जिसमें हम ट्रैश, यानी जो हमारा वेस्ट मटेरियल घरों से या हमारी लोकेलिटी से जो ट्रैश निकलता है, कचरा निकलता है, उसे हम हाई टेम्परेचर्स पर बर्न करते हैं और उसकी वॉल्यूम को रिड्यूस कर देते हैं और साथ ही साथ एनर्जी भी जो है इस प्रोसेस में प्रोड्यूस होती है। ये एक एरोबिक प्रोसेस है, यानी ऑक्सीजन या एयर की प्रेजेंस में जो है ये प्रोसेस होता है। और इसमें क्या किया जाता है, हम जो भी सॉलिड वेस्ट है या हम उसे बर्न कर सकते हैं, इंसिनरेट कर सकते हैं, या फिर हम एक कोई सिलेक्टेड पोर्शंस यानी हम किसी एक पर्टिकुलर कैटेगरी का जो है वेस्ट है उसे भी जो है हम बर्न कर सकते हैं एज अ फ्यूल। और ये जो Incineration है इसमें जो है बहुत अलग-अलग तरह के टेम्परेचर्स पे ये जो Incineration का जो टेक्निक है वो ऑपरेट की जा सकती है डिपेंडिंग, और जिस किस तरह का हम मटेरियल, और ये जो हम इस टेक्निक में जो टेम्परेचर यूज करते हैं वो डिपेंड करता है कि हम किस तरह के मटेरियल को इंसिनरेट करना चाहते हैं। और एक एवरेज टेम्परेचर जो इस Incineration के प्रोसेस में यूज किया जाता है वो रेंज करता है 500 डिग्री सेल्सियस से 200 डिग्री सेल्सियस। और, और साथ ही साथ ये जो मेथड है, ये जो Incineration का मेथड है, इसमें जो वेस्ट है, वेस्ट है उसे बर्न किया जाता है और साथ ही साथ उससे हम क्या होता है, इस Incineration के मेथड की वजह से हम जो है वेस्ट की वॉल्यूम को रिड्यूस कर सकते हैं और जो हमारे कॉम्प्लेक्स hazardous waste materials हैं उन्हें हम सिंपलर नॉन टॉक्सिक मटेरियल्स या सब्सटेंसेस में भी चेंज कर सकते हैं। उसके बाद जब Incineration का प्रोसेस हो जाता है कंप्लीट, उसके बाद जो वेस्ट प्रोड्यूस होते हैं उन्हें हम इजीली मैनेज भी कर सकते हैं। और ये इन तीनों प्रोसेसेस में जो हम समझ रहे हैं उन तीनों में second most often used technique है, यानी सब सेकंड नंबर पर यूज की जाने वाली टेक्निक है, क्योंकि जो लैंडफिल है वो आजकल बहुत कम जो है लैंडफिल टेक्निक जो है बहुत कम यूज की जा सकती की जाती है, क्योंकि आजकल जो स्पेस है, जो जगह है लैंडफिल्स बनाने की, वो बहुत रेयर हो गई, यानी आजकल बहुत कम जगह जो है लैंडफिल्स बनाने के लिए मिलती है। ये जो Incineration का प्रोसेस है इसमें जो hazardous waste है, जो भी वेस्ट होता है उसे डिफरेंट प्रोसेसेस से जो है होकर गुजरना पड़ता है। जैसे कि सबसे पहले ड्राइंग, फिर, फिर उसकी गैसिफिकेशन होती है, उसके बाद इग्निशन और कंबशन होती है गैसेस की, फिर लास्ट में सॉलिड्स को बर्न कर दिया जाता है। ठीक है, और अब बात करते हैं Incineration की एडवांटेजेस के बारे में। तो ये जो Incineration का प्रोसेस है इसमें इसका हमें फायदा ये है कि जो हमारा वेस्ट है उसकी क्वांटिटी जो है Incineration के बाद बहुत ज्यादा कम हो जाती है और वो इजीली मैनेजेबल बन जाते हैं। उसके बाद ये जो Incineration है ये एक एफिशिएंट वेस्ट मैनेजमेंट टेक्निक है। वो कैसे? अगर मान लीजिए किसी भी लोकेलिटी में वेस्ट प्रोड्यूस हो रहा है, उसी लोकेलिटी के पास ही अगर हम Incineration प्लांट लगा देंगे तो क्या होगा, हमें जो है हम एफिशिएंटली वेस्ट को मैनेज कर सकते हैं। और अगर हम जो है उसके बाद जो है हम ये जो Incineration का प्रोसेस है इससे हम हीट भी प्रोड्यूस कर सकते हैं और इलेक्ट्रिसिटी यानी कि पावर भी प्रोड्यूस कर सकते हैं। उसके बाद लैंडफिल्स के कंपैरिजन में जो Incineration है उसमें बहुत कम जो है पोल्यूशन देखने को मिलता है। उसके बाद ये जो मैंने आपको कहा कि ये जो Incineration प्लांट्स हैं ये लोकेलिटी के पास ही, जिस लोकेलिटी में वेस्ट जनरेट हो रहा है उसके पास ही जो है इंस्टॉल किए जाते हैं, जिससे क्या होता है हमारी transportation कॉस्ट जो है वो भी बचती है। उसके बाद transportation से जो पोल्यूशन होना है वो भी प्रिवेंट होता है, वो भी नहीं होता, जिससे हमारी जो ओवरऑल कार्बन फुटप्रिंट है वो रिड्यूस हो जाता है, यानी कि बहुत कम हो जाता है। उसके बाद जो नॉइज और जो बैड स्मेल है उसके ऊपर भी कंट्रोल किया जा सकता है Incineration के प्रोसेस की हेल्प से। उसके बाद जो हमारे लैंडफिल्स हैं उनसे क्या होता है, मीथेन गैस प्रोड्यूस होती है, जो कि एक पोटेंट ग्रीन हाउस गैस है। और अगर हम Incineration का प्रोसेस यूज करें तो ये जो मीथेन प्रोडक्शन जो है वो रोका जा सकता है। उसके बाद क्या होता है, काफी सारे हार्मफुल जो जर्म्स होते हैं और केमिकल्स होते हैं उन्हें जो है Incineration के प्रोसेस से जो है रिमूव किया जा सकता है। और ये जो Incineration का प्रोसेस है ये एक ऑल वेदर ऑपरेशन प्रोसेस है, यानी किसी भी मौसम में जो है ये Incineration का प्रोसेस है वो जो है वेस्ट को मैनेजमेंट करने के लिए यूज किया जाता है। उसके बाद हम लास्ट में बात करेंगे डिसएडवांटेजेस ऑफ Incineration की। तो ये जो Incineration है इसमें भी जो है हमें ऑपरेटिंग कॉस्ट जो है बहुत ज्यादा हाई देखने को मिलती है। उसके बाद इससे भी जो है पोल्यूशन, हालांकि पोल्यूशन कम होता है लैंडफिल्स के मुकाबले कम पोल्यूशन होता है, लेकिन जो इससे जो पोल्यूशन हो रहा है वो भी जो है काफी हद तक नोटेबल जो सिग्निफिकेंट पोल्यूशन जो है इससे देखा जा सकता है। उसके बाद इससे जो है काफी सारे हेल्थ और इन्वायरमेंटल रिस्क्स भी हैं, जैसे कि कैंसर्स हो गया, बर्थ डिफेक्ट्स जो है वो भी जो है यंग वंस में देखे जा सकते हैं। उसके बाद इन्वायरमेंटल रेसिज्म का एक कंसेप्ट है, इन्वायरमेंटल रेसिज्म का एक कंसेप्ट है जिसमें क्या किया जाता है कि जो लेस एजुकेटेड या जो कि लेस एडवांस कम्युनिटीज हैं उनके पास जो है ये इंसिनरेटर्स इंस्टॉल कर दिए जाते हैं, जो कि जिनके पास एक अच्छी लीडरशिप नहीं है उस एरिया के पास जो है ये इंसिनरेटर्स जो है इंस्टॉल कर दिए जाते हैं, जिसकी वजह से उस एरिया पर बहुत ज़्यादा नेगेटिव इफेक्ट जो है इंसिनरेटर्स का देखने को मिलता है। तो ये तो था, ये था आज का टॉपिक। उम्मीद है आपको ये समझ आया हो। अगर आपको मेरा पढ़ाने का तरीका और ये टॉपिक समझ आया हो तो कृपया इसे मेरी वीडियो को लाइक करो, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।